Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको थ्री लेयर फ्रॉक की कटिंग और Stitching एक ही वीडियो में दोनों चीज़ बताने वाली हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप ना करते हुए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम दो तरह का फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं। टोटल मेरे पास जो कपड़ा है वो है सवा दो मीटर। तो यहाँ आप देख सकते हो मैंने फोर फोल्ड करके कपड़े को रख लिया है। सवा दो मीटर कपड़े में हम आपको डिज़ाइनर स्लिप्स भी और थ्री लेयर फ्रॉक की पूरी कटिंग Stitching सब समझाएंगे आपको सिंपल तरीके से। तो यहाँ पर हमने फोर फोल्ड कर लिया। तो जो इसका शोल्डर है हमारा वो है चौदह इंच। जो भी आपका शोल्डर है उसका आपको हाफ निशान लगाना, यानी कि आधा। तो चौदह का आधा मैंने यहाँ पर सात इंच शोल्डर के निशान लगाए हैं। उसके बाद हम यहाँ से हाफ इंच शोल्डर को डाउन कर देंगे। तो आप देख सकते हो मैंने हाफ इंच शोल्डर को डाउन किया है, आधा इंच मैंने शोल्डर को नीचे की तरफ डाउन किया है। तो ये चीज़ डाउन करनी ज़रूरी होती है, वरना तो आपका जो मुड्ढा है वो नीचे की तरफ गिरेगा। और यहाँ से हम जो मुड्ढे के लंबाई ले रहे हैं वो ले रहे हैं हम सात इंच। जो हमने डाउन किया है उससे नीचे हमने निशान लगाने हैं सात इंच के। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मुड्ढे के हमने निशान लगाए सात इंच। तो तीरा हमारा सात इंच है, तो उसके जो नीचे हम, हम निशान लगाएंगे यहाँ हम साढ़े छः इंच पर लगाएंगे, हाफ इंच कम करके। यहाँ हमने साढ़े छः पे लगाए, ऊपर हमारे यहाँ सात है। जो ऊपर वाला निशान है उससे आधा इंच कम है नीचे वाला, आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से हम आधा इंच अंदर की तरफ एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमारे मुड्ढे की गोलाई होगी। अब बत्तीस इंच चेस्ट है तो उसका हमें एक चौथाई करना है, तो वो आएगा हमारा आठ इंच। आपका जो भी नाप है आपको उसका एक चौथाई करना है। तो यहाँ पर हमारा बत्तीस चेस्ट है तो उसका एक चौथाई करने के बाद आठ इंच आया, तो हमने यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाना है आठ इंच। ये चेस्ट का निशान हो गया। और उसके बाद हमने यहाँ पर हाफ इंच हमारा सिलाई का रहेगा ऊपर छोड़ते हुए चौदह इंच कोटी की लेंथ के निशान लगाने हैं। जो हमारी चोली है वो चौदह इंच की रहेगी तैयार। तैयार के निशान लगा लिए हमने चौदह इंच पर, आप देख सकते हो पूरी लेंथ हो गई। हाफ इंच नीचे हमने ये मार्जिन का लगाया है। इसी तरीके से हाफ इंच ऊपर छोड़ा था मार्जिन का, हाफ इंच नीचे छोड़ा है मार्जिन के लिए। अब पेटी है अट्ठाईस इंच, तो उसका हमने एक चौथाई करेंगे तो वो आएगा हमारा सात इंच। जैसे कि हमने चेस्ट को एक चौथाई किया है, इसी तरीके से पेटी करनी है। आपका जो भी नाप है आपको एक चौथाई ही करना है। तो यहाँ पर हमने सात इंच के निशान लगा लिए। तो आप देख सकते हो आठ इंच चेस्ट है और सात इंच हमने पेटी के निशान लगाए हैं। उसके बाद एक इंच हम यहाँ पर निशान लगाएंगे जो हमारी चोली में नीचे प्लेट डालेंगे, हम इसमें नीचे यहाँ पर डट डालेंगे। अब हमने सीधा निशान लगा लिया फिटिंग का। उसके बाद हमने यहाँ पर दो इंच मार्जिन का निशान लगाया जो कि हमारा एक्स्ट्रा रहेगा मार्जिन का जो होता है। उसके बाद हम मुड्ढे की कर देंगे गोलाई। आप देख सकते हो हमने इस तरीके से मुड्ढे की गोलाई की है। और बैक साइड का परत की यहाँ से हम हाफ इंच एक्स्ट्रा गोलाई करेंगे, क्योंकि हम दोनों परत एक साथ काट रहे हैं, फ्रंट साइड का भी और बैक साइड का भी।
तो अभी नीचे वाले निशान पर हम करेंगे कटिंग हाफ़ इंच शोल्डर को डाउन करते हुए। जो मुड्ढे का बाहर वाला निशान है, हमें उस पर कटिंग करनी है, क्योंकि हम बैक साइड का फ्रंट साइड का पर दोनों एक साथ कटिंग कर रहे हैं। उसके बाद हम फ्रंट साइड के पर के मुड्ढे की आगे की कटिंग करेंगे। तो आप देख सकते हो मैंने बहुत ही सिंपल कोटी का कटिंग का तरीका बताया है। और एक एक नीचे हम इसमें प्लेटें डालेंगे कोटी में, इसलिए हमने यहाँ से नीचे एक इंच का एक्स्ट्रा लिया था। देखिए कोटी हमारी कट चुकी है। अब यहाँ से हम बैक साइड के परत को निकाल देंगे। ये देख सकते हैं आपने बैक साइड का परत हमने हटा दिया है, सिर्फ़ एक ही परत लिया है जो हमारा फ्रंट साइड के आगे वाला जो परत है, जो हमारा फ्रंट साइड पर आएगा। यहाँ पर हम फ्रंट साइड के परत के मुड्ढे की छटिंग करेंगे। जो हमारा निशान है मुड्ढे का, उसी निशान पर हम यहाँ से फ्रंट साइड के परत की कर देंगे छटिंग। तो आगे वाला जो प्रत होता है उसकी होती है मुड्ढे की छटिंग। यहाँ पर हम एक कट लगा लेंगे ताकि हमें पता रहे कि हमारा फ्रंट साइड का और बैक साइड का परत कौन सा है। अब हम इस कोटी में लगाएँगे डिज़ाइन। तो डिज़ाइन लगाने के लिए यहाँ पर हमने designer फैब्रिक लिया है। ये जो हमारा डिज़ाइन वाला फैब्रिक है, अब इसकी इस पर हम यहाँ पर डिज़ाइन लगाएँगे। तो डिज़ाइन कैसे लगाएँगे वो आइए मैं आपको बताती हूँ। तो पहले हमने ये चोली है उसी के बराबर लेंथ में कपड़े की कटिंग कर ली है। इसके बराबर इसको हमने लंबाई में
आधा इंच की हमारी कोटी तैयार रहेगी और हाफ़ इंच ऊपर हाफ़ इंच नीचे मार्जिन का रहेगा, यानी कि टोटल पंद्रह इंच। और इसकी जो चौड़ाई हमने डबल नापी है वो है साढ़े चार इंच, सिंगल करके रहेगी नौ इंच। तो आप देख सकते हो लंबाई हमने चोली के बराबर ली है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए पहले हम इसके गले की कटिंग करेंगे। तो दोनों साइड के परत हम एक बराबर रख लेंगे और चौड़ाई इसकी रखनी है हमें चार इंच। तो यहाँ पर हम चार इंच के निशान लगा लेंगे और इसकी गहराई लेंगे हम ढाई इंच। तो ये देखिए हमने गले की चौड़ाई और लंबाई के निशान लगा लिए हैं। ढाई इंच मैंने गले की गहराई ली है, चार इंच चौड़ाई। तो बैक साइड का परत हम हटा देंगे, फ्रंट साइड के परत की हम यहाँ पर एक इंच नीचे की साइड कटिंग करेंगे। जो हमारा आगे वाला हिस्सा है कोटी का, उसके हम एक इंच एक्स्ट्रा कटिंग कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए दोनों साइड के गले हमारे कट चुके हैं। तो ये मैंने डिज़ाइन जो बनाऊँगी वो कपड़ा यहाँ से देखिए इस तरीके से हाफ इंच फोल्ड हो जाएगा अंदर की तरफ। यहाँ पर मैं निशान लगाऊँगी, तीन इंच इसकी मैंने चौड़ाई ली है। तो फ्रेंड्स ये देखिए ढाई इंच में गले की लेंथ ले रही हूँ, यानी कि गहराई। तो इस गले को भी हम इसी तरीके से गोल कटिंग करेंगे। बहुत ही इजी गला है, सिंपल गला है और इसी में मैं आपको डिज़ाइन बनाकर बताऊंगी। तो देखिए कोटी में हम इसको यहाँ पर इस तरीके से लगाएंगे। तो फ्रेंड्स साइड से इस तरीके से हम इस कपड़े को फोल्ड करेंगे। देखिए कोटी हमारी कट कर कंप्लीट हो गई। अब हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने यहाँ पर ये चार तय में कपड़े को फोल्ड किया है। तो ये मैं देखिए आठ इंच की इसकी लेंथ कटिंग करूँगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैं आठ इंच की लेंथ इसकी कटिंग कर रही हूँ, हाफ इंच ऊपर और हाफ इंच नीचे, यानी आधा आधा इंच ऊपर नीचे हमारा सिलाई में रहेगा। सात इंच की ये तैयार रहेगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर आठ इंच की तीन पट्टियों को कटिंग करना है। तो देखिए फ्रेंड्स दो पट्टी हमारी कट चुकी हैं। इसी तरीके से हम एक पट्टी और कटिंग करेंगे। आठ इंच की हमने ये पट्टी भी कटिंग कर ली है। तो फ्रेंड्स तीनों पट्टी हमारी कट कर तैयार है। तो अब देखिए हम यहाँ पर जो डिज़ाइन इसमें लगा रहे हैं उसी कलर की दूसरे कलर की भी पट्टी को हमें कटिंग करना है। तो हम देखिए इस कपड़े की अब एक पट्टी और यहाँ से कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस दूसरे कलर की मैं दो पट्टी कटिंग करूँगी। इसी को हम इसी के ऊपर रखकर कटिंग कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने ये पट्टियों को कटिंग कर लिया है। अब मैं आपको बताऊंगी इनकी लेंथ हमने कितनी कितनी कटिंग की है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैं आपको नाप लिख कर भी बताऊंगी। तो यहाँ पर मैं इनको फोर फोल्ड में रख रही हूँ, यानी कि चार तय में मैं इन पट्टियों को रख रही हूँ और मैं डबल में भी आपको इसका नाप बताऊंगी। तो ये मैंने चार तय में जो काटा है ये बारह इंच की है चार ले में। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैं आपको खोलकर इसका नाप बताऊंगी कितना कितना मैंने तीनों का नाप रखा है। तो ये देखिए, खोलने के बाद ये डबल पट्टी हमारी चौबीस इंच की है और ये डबल पट्टी हमारी चालीस इंच की है और नीचे वाली जो डबल पट्टी हम इसको है वो हमारी छप्पन इंच की है। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने तीनों पट्टी इस तरीके से रखी है, सोलह सोलह इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है हर पट्टी में। तो तीनों पट्टी हमारी देखिए कट कर तैयार हो गई है फ्रेंड्स। स्लिप्स की कटिंग की वीडियो मैं नहीं बना पाई थी, मैं आपको निशान लगाकर बताती हूँ। चार इंच के मैंने यहाँ पर कफ लगाने हैं, इक्कीस इंच टोटल लेंथ है, हाफ इंच ऊपर की तरफ दबाव है और हाफ इंच नीचे की तरफ मैंने मार्जिन का छोड़ा है। तीन इंच मैं यहाँ पर निशान लगा रही हूँ प्लेट के लिए जो चुनाएंगी, सात इंच मैंने मुड्ढे के निशान लगाए हैं यहाँ पर देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड तीन इंच नीचे की तरफ हम गोलाई के लिए निशान लगा रहे हैं, सात इंच के मुड्ढे हैं यहाँ पर, सात इंच के निशान इस तरीके से लगाकर गोलाई कर देंगे। फ्रेंड्स यहाँ पर चुनाएंगे, तीन इंच मैंने इसलिए छोड़ा है, डेढ़ इंच का मार्जिन है, लेंथ इसकी सत्रह इंच है, यानी कि टोटल इसकी इक्कीस इंच है। ग्यारह इंच का इसका मैंने नीचे से बॉटम रखा है, इस तरीके से नीचे की तरफ चुना जाएंगे। इसकी हम यहाँ पर देखिए नीचे की तरफ लगाएंगे कफ कपड़े के। तो ये डबल कपड़ा हमारा बारह इंच है और चौड़ाई इसकी नौ इंच है, यानी कि एक इंच दबाव में रहकर आठ इंच, आठ का यानी कि आधा करेंगे तो वो चार इंच हो जाएगा। नीचे इस तरीके से हम इसमें प्लेटें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हम शोल्डर की तरफ भी बारीक बारीक इसमें चुन्नटें डालेंगे। तो फ्रेंड्स कटिंग हमारी कंप्लीट है। तो आइए फ्रेंड्स हम इसकी सिलाई की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, मैंने आपको बहुत ही ईजी तरीका बताया था थ्री लेयर फ्रॉक कटिंग करने का। तो आइए हम सिलाई की शुरुआत करते हैं। तो ये देखिए मैंने इसकी चोली ले ली है कोटी। तो यहाँ पर साढ़े तीन इंच पर हम एक निशान लगाएंगे और ऊपर की तरफ से हम यहाँ पर देखिए साढ़े नौ इंच पर एक निशान लगाएंगे। इस निशान को हम इस तरीके से सीधा कर लेंगे, यानी कि यहाँ पर हम एक प्लेट डालेंगे। तो इसी के बराबर में देखिए हम नीचे साइड में निशान लगा लेंगे, यानी कि हमें आगे वाली कोटी में दो प्लेटें डालनी है और दो प्लेटें हमें बैक साइड की कोटी में डालनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हम इस तरीके से कपड़े को पकड़ेंगे और यहाँ से नीचे से हाफ इंच दबाते हुए हम यहाँ पर इस तरीके से प्लेट डालेंगे। इसी तरीके से देखिए हम यहाँ दूसरी साइड में निशान लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने दूसरी साइड में निशान लगा लिया है। अब इसको भी हमने इस तरीके से पकड़ना है, नीचे आधे इंच का गैप रखते हुए हम यहाँ पर प्लेट डालेंगे। तो ये देखिए हमारी दोनों प्लेटें डल चुकी हैं। इसी तरीके से हम बैक साइड में भी प्लेटें डाल लेंगे दोनों। तो ये देखिए मैंने गले की जो कटिंग की है यहाँ पर देखिए मैं आपको गला किस तरीके से बताऊंगी। तो ये मैं बारीक से गले को इस तरीके से एक बार फोल्ड कर रही हूँ। मैं यहाँ पर पट्टी वाला गला नहीं बना रही हूँ, तो इसी कपड़े को फोल्ड करके मैं यहाँ पर गले को सिंपल सा गला बना रही हूँ। तो ये देखिए हमने इस तरीके से इसको बारीक सा फोल्ड करना है अंदर की तरफ।
तो ये देखिए गला हमारा फोल्ड हो गया है। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें एक बार और इस गले को फोल्ड करना है। तो ये देखिए हम उंगली को पीछे की तरफ सिलाई के बराबर में लगा लेंगे। बूट के बराबर में हमने उंगली लगा रखी है। तो देखिए इस तरीके से हमारा गला फैलेगा नहीं और बिल्कुल जिस तरीके से हमने कटिंग किया परफेक्ट उसी तरीके से आएगा। तो ये देखिए हमने बैक साइड का गला भी बना लिया है। तो फ्रेंड्स देखिए फ्रंट साइड में हमने ये डिज़ाइन लगाना है। तो पहले हम साइड से फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए हमने दोनों साइड से इसको फोल्ड करना है। मैंने ये डबल फोल्ड कर रही हूँ। तो इसी तरीके से देखिए फ्रेंड्स हमने दूसरी साइड में भी सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है और बहुत ही अच्छा लग रहा है बनने के बाद। तो ये देखिए अब हम यहाँ पर नीचे इसकी इस तरीके से लगा लेंगे। यहाँ पर पहले अब हम गले को बनाएंगे इसके। इसका गला भी हमने डायरेक्टली इसी तरीके से बनाया है, पट्टी वाला गला नहीं बनाया है। पहले हम कपड़े को एक बार बारीक सा फोल्ड करेंगे। तो ये देखिए हमारी एक बार सिलाई लग चुकी है, कपड़ा हमारा फोल्ड हो गया है। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए हम एक बार और इसी को फोल्ड करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए इस बार हमने दो सिलाई से ही गले को बनाकर तैयार किया है। हमने इसमें पट्टी नहीं लगाई है, ना ही हमने इसमें बुकरम टेट्रोन का इस्तेमाल किया है। हमने ऐसे ही फोल्ड करके अंदर की तरफ गले को बनाया है। तो ये देखिए गला बनकर हमारा तैयार है। तो ये देखिए हम कोटी में फ्रंट साइड में इसको इस तरीके से लगाएंगे, जो हमने सिंपल सा डिज़ाइन बनाया है। तो फ्रेंड ये देखिए अब हम नीचे की तरफ इसको कट लगा लेंगे फोल्ड करके। इसी तरीके से हम एक कट लगाएंगे कोटी में, ताकि बीच का बिल्कुल सेंटर हमें पता रहे कहाँ पर है। तो ये देखिए कट से कट मिलाकर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे नीचे की तरफ। तो ये देखिए हमने कट से कट मिलाकर यहाँ पर नीचे की तरफ सिलाई लगा ली है। तो फ्रेंड्स ये देखिए अब हम यहाँ पर शोल्डर की सिलाई करेंगे। तो बैक साइड का परत रखकर हम यहाँ पर देखिए शोल्डर की सिलाई कर लेंगे। तो इसी तरीके से देखिए हमने दोनों शोल्डरों को सिलाई से जॉइंट कर देना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है शोल्डर में। तो फ्रेंड्स अब हम यहाँ पर आपको स्लिप्स बताएंगे। तो ये नौ इंच चौड़ी मैंने लिया है कपड़ा स्लिप्स के लिए, उसके ऊपर हम ये स्लिप्स रखेंगे और यहाँ पर देखिए हम इस तरीके से बारीक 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 इसमें प्लेटें डालेंगे, यानी कि इसमें हम चुन भर रहे हैं बारीक वाली। तो प्लेटेड बाजू बना रही हूँ मैं कफ वाली। तो बहुत ही सिंपल है, इस तरीके से आप देखिए डिज़ाइन बना सकते हो सिंपल बाजू में भी। तो इसी तरीके से देखिए हम पूरी बाजू में बारीक बारीक सी इसमें प्लेटें डालेंगे, यानी कि हम इसमें बारीक बारीक सी चुन्नटें डाल रहे हैं। तो देखिए अब ये कफ वाला जो कपड़ा है इसको हम ऊपर की तरफ इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। आधे इंच हमने अंदर की तरफ फोल्ड किया है। तो यहाँ पर देखिए हम लब की सिलाई से कफ को लगाकर तैयार कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी लब की सिलाई लगकर तैयार है। तो फ्रेंड्स देखिए इसी तरीके से हम नीचे की साइड में यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगा रहे हैं।
देखिए हमने इस तरीके से कफ लगाकर बाजू में तैयार कर लिया है। अब मैं आपको बताऊंगी शोल्डर की तरफ हमने किस तरीके से चुन्नटें डालनी है। तो पहले देखिए हमने सिंपल तरीके से इस बाजू को लगाना है और देखिए यहाँ पर हमने थोड़ा सा ढाई से तीन इंच का बीच में गैप छोड़ना है। तो इसी तरीके से गैप हमें यहाँ पर छोड़ना है दूसरी साइड में। तो पहले हम नीचे साइड से सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने नीचे साइड से सिलाई लगा लेनी है। ये कपड़े की हम बीच में यहाँ पर बारीक बारीक चुन्नटें डाल लेंगे, यानी कि हमें इसमें बारीक बारीक प्लेटें डालनी है। तो देखिए इस तरीके से आप स्लिप्स लगाओगे तो परफेक्ट आपकी चुन्नटें आएंगी, आपका कपड़ा कम या ज़्यादा नहीं होगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स चुन्नटें हमारी डल गई हैं। मैं आपको बताती हूँ, देखिए शोल्डर की प्लेटें हमने इस तरीके से डाली हैं और ये देखिए कफ साइड की प्लेटें हमने इस तरीके से डाली हैं। तो फ्रेंड बहुत ही ईजी है। तो फ्रेंड ये देखिए मैं नीचे लेयर की सिलाई लगा रही हूँ। तो ये मैंने सिलाई लगाई है सिंपल, एक धागे को पकड़ के हम इस तरीके से खींच लेंगे। उसके बाद ये देखिए यहाँ पर बारीक बारीक चुन्नटें बन जाएंगी। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स मैं दूसरी लेयर लूँगी। तो यहाँ पर दूसरी लेयर लगाएंगे। तो पहले हमें यहाँ पर इसमें सिलाई लगानी है। तो फ्रेंड्स देखिए सिलाई हमने लगा ली है। उसके बाद हम इसका एक धागा पकड़ कर खींच देंगे तो इसमें बारीक बारीक इस तरीके से चुन्नटें आ जाएंगी। तो फ्रेंड्स चुन्नटें आ गई हैं। तो ये जो हमारी फर्स्ट लेयर है इस पर हम ये दूसरी लेयर को लगाकर सिलाई से जॉइंट कर देंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पर इसको सिलाई से जॉइंट कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप बारीक बारीक चुन्नटें डाल सकते हो। बड़ी सिलाई करके मैंने इसमें सिलाई लगाई है। उसके बाद मैंने एक धागे को खींच दिया है तो इसमें इस तरीके से बारीक बारीक चुन्नटें आ गई हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये दो लेयर हमारी बनकर तैयार है। इसी तरीके से हम थ्री लेयर भी लगाएंगे। तो फर्स्ट और सेकंड लेयर हमारी लग चुकी है। अब मैं आपको तीसरी लेयर भी बता रही हूँ। तो देखिए पहले हम इसमें भी सीधी सिलाई लगाएंगे। ये हमारी सबसे लास्ट वाली नीचे वाली लेयर है। तो ये देखिए हमने इसमें सीधी सिलाई लगा ली है। उसके बाद फ्रेंड्स ये देखिए एक धागे को हम खींच लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए धागा हमने खींच लिया है। उसके बाद इसमें बारीक बारीक चुनटें आ गई हैं। अब हम नीचे साइड में इसको रखकर सिलाई से जॉइंट कर देंगे दोनों परत को। तो इस तरीके से आप चुनटें डाल सकते हो, बहुत ही जल्दी डल जाती हैं अगर आप इस तरीके से चुनटें डालोगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए तीसरी लेयर भी हमने लगा ली है। तो देखिए तीनों लेयर हमारी लगकर तैयार हो गई हैं। तो बहुत ही जल्दी ये लेयर इस तरीके से लगाओगे तो आप लग जाती हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने तीनों लेयर लगाकर तैयार कर ली हैं। अब देखिए फ्रेंड्स ये हमारी कोटी है ऊपर साइड की, यहाँ पर हम सिलाई से इसको जॉइंट कर देंगे। ये हमने कोटी है ली है और ये देखिए हमारा स्कर्ट पार्ट है, बॉटम पार्ट है, इसको हम नीचे की ऊपर की तरफ रखकर यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए हम यहाँ पर कोटी को इसमें जॉइंट कर रहे हैं स्कर्ट में। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हम बैक साइड के परत को भी तैयार कर लेंगे। दोनों परत हमें सेम तैयार करने हैं।
तो देखिए इसी तरीके से हमने बारीक बारीक चुन्नटें डालकर तीसरी लेयर को भी ज्वाइन कर लिया है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारी लेयर लगकर तैयार है। देखिए तो फ्रेंड्स ये देखिए अब हम यहाँ पर लगाएंगे इसकी फिटिंग। ये देखिए हम स्लीव्स की फिटिंग लगा रहे हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही इजी तरीके मैंने आपको बताया है, थ्री लेयर फ्रॉक कटिंग और स्टिचिंग दोनों बताई हैं। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो में कुछ भी समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कहाँ से समझ में नहीं आई है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हम दोनों साइड में फिटिंग लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए फिटिंग हमारी कंप्लीट है। ये देखिए डिज़ाइन को हम इस तरीके से लेंगे ऊपर की तरफ और यहाँ पर मैंने इसके डोरी लगा ली है। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा डिज़ाइन कंप्लीट है। तो ये देखिए फ्रेंड्स स्लिप्स भी मैंने डिज़ाइन की बनाई है, दो प्लेटें डाली हैं यहाँ पर। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो वीडियो आपको मेरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एक और नई वीडियो हम आपके लिए लेकर आएंगे बहुत जल्द।